हेलो आज मैं अपने वीडियो में आप सब लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ जो दो बेबी वाशेज मैंने यूज किये है कुछ पिछले कुछ सालों में एक है सेवामिट बेबी वाश और एक है मामा अउद बेबी वाश तो चलिए देख लेते हैं में चैनल लाइफ टॉक्स वित्रिया पे आप सब का स्वाधत है बेबी वाश इसको मैंने हर वक्त पसंद किया है जो बेबी सोप होता है उससे ज्यादा क्योंकि वो जंजट काम होता है उसमें जस बॉटल ले लिया उससे बेबी वाश निकाला यूज किया और बॉटल को लिखा है और यह क्या क्लीम करता है यह एक आइडियल फॉर पीएच 5.5 हेल्दी तवचा के लिए बना हुआ है और बहुती एक्स्ट्रा सॉफ्ट बेबी वाश है यह 100 परसेंट सोप और आलकली फ्री है और यह इरिटेशन स्किल इरिटेशन जो होता है आई इरिटेशन ज मतलब इससे मतलब आखों में जलन नहीं होती है जब इसको यूज करते हैं बच्चों के आखों में हलका सा चला भी जाए अगर एक अल्ट्रा माइल्ट वाश एक्टिव कंपाउंट है इसमें जिससे बेबी का स्केन बहुती मतलब जेंटली क्लीन होता है और इसको देखते बेबी वाश को आप हेट टो यूज कर सकते हैं मतलब आप शैंपो के रूप में भी यूज कर सकते हैं मैंने किया है अपने बच्चे पर चार साल तक शैंपो के रूप में भी यूज कर सकते हैं और बोडी वाश के रूप में भी यह बॉटल जो है यह 400 ml का कॉंटेंट है आपको यह डिसकाउंट में भी मिल जाएगा विविर्न वेबसाइट्स में, मैं जो वेबसाइट्स में यह मिलता है या पाया सकता है, उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी नीचे, आप वहां से चेक कर सकते हैं, यह सेवा मेट बेबी वाश एक मेड इन पे इसका एक सपारी या या यूस बिफोर डेट होता है, वो मैं लिखके आपको दे दूगी, आप चेक कर लीजेगा, इसका सेवा मेट बेबी वाश का एक्सपीरियंस मेरे साथ कैसा रहा, मुझे ही कैसा लगा, यह मैं आप लोग के साथ जरूर शेयर करूंगी, लेकिन उ जलन नहीं होती, और यह नारियल जैसे coconut-based cleanser से बना हुआ है, यह certified toxin free है, dermatologically tested है, यह pH balanced है, और आप यह जो बच्चा जर्म लेता है एक दम शिशू से शुरू करके पाथ साल के बच्चों तक आप इसको यूज कर सकते हैं, और इसमें बिल्कुल भी SLS, SLE, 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 SLE free है, इसमें ऐसा कुछ harmful chemical या कुछ नहीं है, यह natural ingredients से बना हुआ है, इसको आप head to toe यूज कर सकते हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है, मतलब आप इसको shampoo की तरह भी यूज करते हैं, बच्चे के बालों में और body wash के सरह भी यूज कर सकते हैं, इस bottle का ml content है 200, 200 ml का यह है, और इसका MRP है 1.99 रूपीस, यह आपको discounted rate में भी मिल जाएगा websites में, मैं उन websites का description में link दे दूगी, यह made in India product है, अपने देश में यह बना हुआ है, चलिए देख लेते हैं, इन दो baby wash को use करने का मेरे experience कैसा रहा और मुझे यह दोनों products कैसे लगे, तो पहले बात करते हैं, consistency की और texture क तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ, लेकिन मैं इसका नहीं दिखा पाऊंगी, I'm so sorry, क्योंकि इस पर एक भूल भी बचा हुआ नहीं है, कि मैं दिखा सकूँ, मैं इस मामार्त का consistency और texture आपको दिखाऊंगी, यह दोनों same है, मतलब consistency और texture दोनों का same है, मैं आपको दिखात हूँ, जैसे मामार्त का consistency है, वो देखिए, यह देखिए, ऐसा है, इसका consistency देखिए, gel-like, clear liquid है, gel-like, तो चलिए इन दोनों प्राडर्स की अभी smell की बात करते है, तो दोनों में यह बहुत अच्छी खुश्बू डाली गई है, मतलब कोई भी artificial खुश्बू तो नहीं है, द अब चलिए बात करते हैं कि इसको यूज करने के बाद मुझे कैसा लगा, मैं पहले इसके बारे में बात करूंगी, सिवा मेड बेबी वाश, यह मैंने चार साल तक अपने बच्चे के लिए यूज किया है, मेरे बेटे के लिए, कि एज अभी 4 प्लस है, तो यह वाला इसको तब से यूज करें यूज, यह भी बिल्कुल वैसा ही टियर-free formula है, बिल्कुल आसू नहीं आते है, थोड़ा से भी आख में हलका सा वो जो वो होता है, वो चला जाए तो, और इसको भी यूज करने के बाद बिल्कुल भी कोई ऐसे skin irritation या कुछ भी नहीं होता, skin में स्विच कर लिया, मैंने यह लेना स्टार्ट कर लिया, विल इसके दो कारण है, मेंली, एक तो है huge price difference, मतलब इसका जो ये सेवा मेट का जो है 400 ml का package, ऐसा ही, अगर मैं मामा हर्थ का भी 400 ml का package आपको, ये तो 200 ml का है, लेकिन बड़ा जो पैक आता है, same content का आता है 400 ml का, इसका price है 800 रुपे के करीब, और इसका 400 ml का जो पैकेज होता है, बड़ा वाला वो भी पैकेजिंग में आता है, उसका price होता है 400 रुपे के करीब, तो बिलकुल half price है, तो अगर मुझे same benefit मिल रहा है 400 रुपे में, तो मैं 800 रुपीज क्यों खर्चा करूंगी, तो इसी वज है कि सेबा मेड बेबी वाश है वो जर्मनी में बना हुआ है, मेडी जर्मनी प्रड़क्त है, और मामा तो अपना इंडिया का प्रड़क्त है, तो अच्छा लगता है कि अपने देश का प्रड़क्त यूज कर रही हूँ, तो यह था मेरा experience जो मैं आप सब लोगों की साथ इन दो नो बेबी वाश को लेकर, सेबा मेड और मामावत बेबी वाश को लेकर, मुझे आशा है कि आप लोगों को यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा, if you wish to listen to this topic in English language, then I have made a separate video in my channel, you can check it out there, मेरे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद, अगर आप शेयर करना चाते हैं, मुझे कुछ बचाना चाते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं, तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए, बाँ बाई